कुंडली में ग्रह स्थिति भले ही हो समान, फिर भी श्री राम जी हुए राजा महान। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम अत्यंत अलग विषय पर वार्तालाप करने वाले हैं। ज्योतिष शास्त्र वास्तव में कितना महान है, इसकी अनुभूति आपको आज के विषय से प्राप्त होगी। प्रभु श्री राम और रावण की जन्म कुंडली, यह वो विषय है। कुंडली में ऐसी कौन सी ग्रह स्थिति थी कि राम जी प्रभु श्री राम बने और रावण राक्षसों का महापराक्रमी राजा बना। इस विषय को हम शास्त्र शुद्ध पद्धति से समझने वाले हैं, इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखें। साथ ही यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो शेयर करना ना भूलें, ताकि दूसरों तक पहुंच सके। कुंडलियों का अध्ययन करते समय हम कई बार एक समान कुंडलियां देखते हैं, अर्थात प्रथम दर्शनी में वह केवल भ्रम होता है, क्योंकि वह कुंडलियां एक समान होती है या वैसी दिखाई देती है, लेकिन उनमें बड़ा अंतर होता है। जिस प्रकार हर मनुष्य अलग है, एक व्यक्ति दूसरे के समान हो नहीं सकता, फिर उनकी कुंडलियां एक समान कैसे हो सकती है? कुंडलियों का अध्ययन करते समय यह बात कई बार सामने आती है। उस अनुसार श्री राम जी और रावण की कुंडली का अध्ययन करते समय भी यह बात मुख्य रूप से सामने आई। प्रभु श्री राम और रावण की कुंडली को जब हम देखते हैं तो उन दोनों कुंडलियों में बड़ी समानता दिखाई देती है। कई लोग हास्य विनोद में बोल देते हैं कि श्री राम और रावण एक ही राशि थी। सच कहा जाए तो केवल राशि नहीं, बल्कि उनकी कुंडली में कई ग्रह स्थिति भी समान थी। फिर भी राम जी प्रभु श्री राम बने और रावण राक्षसों का राजा बना। यह कैसे हुआ? यह प्रश्न उपस्थित होता है। दो कुंडलियां कितनी समान हो सकती है, इसका अत्यंत बड़ा उदाहरण श्री राम और रावण की कुंडली है। उन दोनों की कर्क राशि है। दोनों के लग्न स्थान में गुरुदेव विराजमान है। दोनों के कुंडली में शनिदेव तुला राशि में विराजमान है। प्रभु Shri Ram ji ki kundali में रविदेव उच्च अवस्था में, तो रावण की कुंडली में रविदेव स्वराशि के हैं। Shri Ram ji ki kundali में शुक्र ग्रह उच्च अवस्था में, तो रावण की कुंडली में स्वराशि का है। दोनों की कुंडली में मंगल ग्रह उच्च अवस्था में अर्थात मकर राशि में विराजमान है।
कुंडलियों में इतनी बड़ी समानता होने के बाद भी उन दोनों के स्वभाव में, उनके कर्तृत्व में, उनके चारित्र में इतना बड़ा अंतर क्यों था? हम सदैव कहते हैं जीवन में कर्म महत्वपूर्ण होते हैं, जिस कारण कुंडली का कर्म स्थान भी अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। जैसा मैंने पहले भी कहा कि दो कुंडलियां प्रथम दर्शनी देखने में भले ही समान दिखाई देती हो, लेकिन उनमें बड़ा अंतर होता है। उस अनुसार श्री राम और रावण की कुंडली का बड़ा अंतर है कि प्रभु श्री राम की लग्न और चंद्रमा राशि दोनों कर्क है, तो रावण की लग्न राशि सिंह और चंद्र राशि कर्क है। यह सबसे बड़ा अंतर कहा जा सकता है, जिस कारण कुंडली के सभी भावेश बदल गए। ग्रह भले ही उसी राशि में हो, लेकिन उनका कारकत्व बदल गया है। परिणाम स्वरूप दोनों के जीवन में बड़ा अंतर निर्माण हुआ। आगे हमारा एक और वाक्य सदैव रहता है कि भाग्य और कर्म को मिलाकर लाभ प्राप्त होता है। इसे भी हम बार-बार कहते हैं, भाग्य के बाद कर्म स्थान अधिक महत्वपूर्ण होता है। उस अनुसार यदि हम इस कुंडली का विचार करें तो रावण के कर्म स्थान में स्वराशि का शुक्र है, अर्थात ऐश्वर्य, भोग जैसी चीजों को उसने अपने जीवन में प्राथमिकता दी थी, उसी के अनुसार कर्म किया था। इसके विरुद्ध प्रभु Shri Ram ji ki kundali देखी जाए तो उनके कर्म स्थान में आत्मा कारक रवि देव उच्च अवस्था में विराजमान है। वे मंगल ग्रह की राशि में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि मंगल ग्रह की दृष्टि उन पर है, जिस कारण श्री राम जी के कर्म आत्मा के अनुसार, धर्म के अनुसार, नैतिकता के अनुसार थे और रावण के कर्म शुक्र के अनुसार थे। इन दो, दोनों चीजों के कारण यहाँ बड़ा अंतर निर्माण हुआ। कर्म में बदलाव होने के कारण लाभ में बदलाव हुआ। लाभ में बदलाव होने से राम जी प्रभु श्री राम बने और रावण राक्षसों का राजा बना। अर्थात बड़ी समानता वाली यह कुंडलियां वास्तव में उतनी समान नहीं है, यह बात ध्यान में आती है। बड़े ही जोरदार पद्धति से राज्याभिषेक की तैयारी शुरू थी। अचानक से श्री राम जी को बताया जाता है कि आपको वनवास में जाना है। उन्होंने उस बात का स्वीकार उसी सरलता से किया। उसके बाद श्री राम जी जो राजा बनने वाले थे वे वनवास में गए और वहां से प्रभु श्री राम जी बनकर लौटे। रावण भी कुछ कम नहीं था, उसे ब्रह्मदेव जी का नाती माना जाता है। उसके पिता ऋषि विश्रवा थे। रावण की माता का नाम कैकसी था, जो राक्षस कुल से थी।
यहाँ दो भिन्न संस्कृतियों का मिश्रण होने से रावण अधिक बलशाली बना था। रावण दशग्रंथि ब्राह्मण था। कई विद्याओं में वह पारंगत था। उसके पास धन, संपत्ति, ऐश्वर्य, संतति, समृद्धि सभी सौख्य भरपूर थे। साथ ही वह महान शिव भक्त था। शिव तांडव स्तोत्र को हम उसकी भक्ति का एक बड़ा प्रमाण कह सकते हैं। प्रभु श्री राम और रावण दोनों ही शिव भक्त थे। वे दोनों महाज्ञानी थे। उनकी कुंडलियों को की समानता को हमने अभी देखा। फिर भी एक साक्षात भगवान विष्णु के अवतार तो दूसरा महापराक्रमी राक्षस, ऐसे क्यों हुआ? तो श्रीराम और रावण के कुंडली में ज्ञान के कारक गुरुदेव लग्न स्थान में विराजमान है। दोनों की राशि कर्क है, जिस कारण चंद्रदेव स्वराशि के हैं। कुंडली का लग्न स्थान केंद्र स्थान होता है और लग्न स्थान में गुरुदेव सदैव बलवान होते हैं, जिस कारण प्रभु श्री राम और रावण दोनों ही महाज्ञानी और विद्वान थे। उसके बाद शनिदेव तुला राशि में अर्थात उच्च अवस्था में, मंगल ग्रह मकर राशि अर्थात उच्च अवस्था में है, जिस कारण दोनों ही पराक्रमी थे। अब ज्योतिष की दृष्टि से मंगल गुरु शनि यह ग्रह कुंडली में बलवान रहते प्रभु श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम बने और रा, रावण राक्षसों का राजा बना। Shri Ram ji ki kundali में जो ग्रह केंद्र स्थान में विराजमान है उनसे पंच महापुरुष योग निर्माण हुए हैं। गुरुदेव से हंस राजयोग, शनिदेव से शश राजयोग, मंगलदेव से रुचक राजयोग निर्माण हुआ। रावण की कुंडली में भी शुक्र से मालव्य राजयोग तैयार हुआ। Shri Ram ji ki kundali में चंद्रमा स्वराशि का, गुरु शुक्र शनि और रवि यह उच्च अवस्था में है, अर्थात कुल मिलाकर पांच ग्रह बलवान है। तो रावण की कुंडली में चंद्रमा, रवि, शुक्र और बुध ग्रह स्वराशि के, शनि और मंगल उच्च अवस्था में है। अब उनकी कुंडली के रहस्यों को हम समझेंगे। प्रभु Shri Ram ji ki kundali कर्क लग्न की है। जैसे हमें पता है कि कर्क राशि जल तत्व की मातृ हृदय राशि है। लग्न और चंद्र राशि एक होने के कारण लग्नेश और राशि स्वामी बलवान है। चंद्रमा के साथ वहां पर गुरुदेव उच्च अवस्था में विराजमान है, जिस कारण वहां गजकेशरी राजयोग बना। कर्क राशि के लिए गुरुदेव षष्ठेश और भाग्येश होते हैं। चंद्रमा मन का कारक और गुरुदेव ज्ञान के कारक होने के कारण प्रभु श्री राम सुसंस्कृत, न्याय प्रेमी, सत्यवादी, समाक्षील और विद्वान थे। कुंडली में गुरुदेव उच्च अवस्था में विराजमान होने से व्यक्ति जीवन मूल्यों की प्रतिष्ठा बनाए रखने के लिए कौन सा भी त्याग कर सकता है। अध्यात्म योग में गुरुदेव लग्न स्थान में उच्च अर्थात धर्म त्रिकोण के स्थान में होने से बलवान होते होते हैं। स्त्री राजसत्ता संपत्ति का मोह उन्हें कभी नहीं हुआ, इसीलिए उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम कहा गया। धनेश रविदेव दशम स्थान में उच्च अवस्था में विराजमान है, जिस कारण श्री राम जी का बचपन से पिता का प्रेम सभी सौख्य प्राप्त हुए। तृतीय स्थान में अर्थात कन्या राशि में राहु ग्रह विराजमान है और बुधदेव लाभ स्थान में विराजमान है। इस कुंडली के लिए बुधदेव तृतीयेश और व्ययेश होते हैं। कुंडली के इन दोनों स्थानों को यात्रा के स्थान कहा जाता है। उसी समय चतुर्थ शुक्रदेव भाग्य स्थान में अर्थात मीन राशि में केतु ग्रह के साथ विराजमान है। शुक्र को पत्नी का कारक कहा जाता है। वह कुंडली में उच्च अवस्था में होने के कारण उनका विवाह सीता माता से हुआ, लेकिन केतु ग्रह वैराग्य का कारक है। वह भाग्य स्थान में विराजमान होने के कारण पत्नी वियोग दर्शाता है। पंचमेश और दशमेश मंगल ग्रह सप्तम स्थान में उच्च होने के कारण उनकी संतति गुणवान थी। प्रभु श्री राम जी का कार्य भी आदर्शदायी था। जैसा हमें पता है कि कुंडली के षष्ठ स्थान से शत्रुओं का विचार किया जाता है। यहाँ षष्ठेश गुरुदेव उच्च अवस्था में है। बुध और राहु उनके लाभ योग में है, केतु नव पंचम योग में है, जिस कारण प्रभु श्री राम जी के शत्रु भी आदर्श शत्रु थे। शत्रु के मृत्यु के बाद वैर समाप्त हो जाता है, यह राम जी ने हमें सिखाया। सप्तमे शनिदेव भी उच्च अवस्था में है, लेकिन शनि विलंब का, विरह का कारण होने के कारण उन्हें पत्नी का विरह मिला। इस कुंडली में शनि अष्टमेश भी है, जिस कारण प्रभु श्री राम जी को दीर्घायुष्य मिला। शनिदेव सुख स्थान में विराजमान है। उनकी दृष्टि दशम स्थान पर होने के कारण वसुधैव कुटुंबकम यह भावना दृढ़ थी। चतुर्थ और अष्टम यह दोनों मोक्ष त्रिकोण के स्थान है, जिस कारण शनि सभी सुखों को त्याग कर जन कल्याण के उद्देश्य से कार्य करने वाले देवता संत महात्माओं की कुंडली में विराजमान होता है, जिस कारण वनवास, पिता की मृत्यु, पत्नी का वियोग, चतुर्थ माता का स्थान होने के कारण माताओं का वैधव्य देखने का दुख होते हुए भी माता अहिल्या का उद्धार, शबरी की भेंट, वानर राज सुग्रीव की मदद, ऋषि मुनियों का असुरों से संरक्षण, ऐसे कई कार्य उन्होंने किए। श्री राम जी के इन सभी आदर्शों के कारण, उनके महान कर्तृत्व के कारण हम उनके आदर्श जीवन का बड़ी श्रद्धा से आज अध्ययन करते हैं। रावण की कुंडली देखी जाए तो यह सिंह लग्न और कर्क राशि की कुंडली है। लग्नेश रवि लग्न स्थान में स्वराशि में। रवि ग्रहों का राजा होने के कारण स्वभाव में अहंकार, सत्ताधीश, मैं जो करूंगा वही सही, ऐसा स्वभाव रावण का था। लग्न में गुरुदेव विराजमान होने के कारण रावण महाविद्वान, दशग्रंथी ब्राह्मण था। यह गुरु पंचमेश और अष्टमेश है। पंचम स्थान से हम विद्या संतति देखते हैं, जिस कारण रावण की संतति भी उसी के समान बलशाली थी। लेकिन पंचम स्थान में राहु विराजमान होने के कारण संतति पर असुरी संस्कार बने। धनेश और लाभेश बुध ग्रह स्वराशि का होने के कारण रावण अत्यंत कुशाग्र बुद्धिमत्ता का था। उसके बल पर उसने सभी देवता नवग्रहों को युद्ध में पराजित कर अपना गुलाम बनाकर रखा था। तृतीय शुक्रदेव दशम स्थान में स्वराशि के होने के कारण पराक्रम अच्छा था और सभी सौख्य उनके कदमों में थे। कुंडली के शुक्र से पत्नी का विचार किया जाता है। रावण की पत्नी मंदोदरी को पंच महासतियों में से एक माना जाता है। इतनी वह महान थी। समय समय पर मंदोदरी रावण को गलतियों का एहसास कराती थी, लेकिन शुक्र ग्रह सप्तमेश शनि और राहु के षडाष्टक योग में होने के कारण मंदोदरी जैसी सुंदर महान पत्नी होने के बाद भी रावण ने बलपूर्वक सीता माता का अपहरण किया। चतुर्थेश और भाग्येश मंगल ग्रह षष्ठ स्थान में उच्च अवस्था में विराजमान है, जिस कारण रावण उसके सभी शत्रुओं पर भारी था। रावण की कुंडली में चंद्रमा स्वराशि में लेकिन व्यय स्थान में विराजमान है। चंद्रमा को माता और मन का कारक कहा जाता है। रावण की माता का विचार करें तो वह असुर कुल के होने के कारण रावण पर बचपन से ही असुरी संस्कार थे। साथ ही व्ययेश चंद्रमा राहु के साथ षडाष्टक योग में है, जिस कारण स्त्री का आदर करना यह बात उसके स्वभाव में नहीं थी। उसी चंद्रमा ने अर्थात मन ने रावण का घात किया।
उसने सीता माता का अपहरण करण जो, जो अपमान किया, उसी के कारण राम रावण युद्ध हुआ, उसी में रावण का अंत भी हुआ। इससे यह स्पष्ट होता है कि कुंडली के ग्रह भले ही बलवान हो, फिर भी स्त्री का अनादर, संपत्ति का मोह अधिक होने के कारण रावण असुरी प्रवृत्ति का प्रतीक बना। इस प्रकार प्रभु श्री राम और रावण की कुंडली का अंतर समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। अगले भाग में ज्योतिष की नवीनतम जानकारी के साथ पुनश्च मिलेंगे। यह जानकारी अगर अच्छी लगे तो शेयर करें ताकि दूसरों तक पहुंच सके। कमेंट सेक्शन में जय श्री राम लल्ला लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।